ये हैं वो साथ काम जो रावन करना चाहता था लेकिन नहीं कर पाया रावन को विज्ञान और शास्त्रों का प्रकान पंडित माना जाता है रावन को सभी शास्त्रों का ज्यान था और इसी ज्यान के मद में वे हमेशा ऐसे कारियों की कलपना करता था जो वे ज्यान और प्रकृति के विरुद्ध होते थे आज हम आपको वो बातें बता रहे हैं जो रावन भगवान की सक्ता को मिटाने के लिए करना चाहता था लेकिन सफल नहीं हो पाया क्योंकि वे बातें प्रकृति के विरुद्ध थी उनसे अधर्म बढ़ता और राक्षस प्रवृतियां अनियंत्रित हो राती ये हैं वो साथ काम जो रावन करना चाहता था लेकिन नहीं कर पाया एक देश संसार से भगवान की पूजा समाप्त करना रावन का इरादा था कि वो संसार से भगवान की पूजा की परंपरा को ही समाप्त कर दे ताकि फिर दुनिया में सिर्फ उसकी ही पूजा हो दो देश स्वर्ग तक्सी धियां बनाना भगवान की सत्ता कुछ उनवती देने के लिए रावन स्वर्ग तक्सी धिया बनाना चाहता था ताकि जो लोग मुक्ष्या स्वर्ग पाने के लिए भगवान को पूझते हैं वे पूढा बंद कर रावन को ही भगवान माने तीन देश सोने में सुगंध डालना रावन चाहता था कि सोने स्वर्ण में सुगंध होनी चाहिए रावन दुनिया भर के सोने पर खुद कब्डा जमाना चाहता था सोना खोजने में कोई परिशानी नहीं हो इसलिए वो उसमें सुगंध डालना चाहता था चार बैश काले रंग को गोरा करना रावन खुद काला था इसलिए वो चाहता था कि मानव प्रजाती में जितने भी लोगों का रंग काला है वे गोड़े हो जाए जिससे कोई भी महिला उनका अपमान ना कर सके पांच देश शराब से दुरगंद दूर करना रावन शराब से बदभू भी मिटाना चाहता था ताकि संसार में शराब का सेवन करके लोग अधर्म को बढ़ा सके छे देश खून का रंग सफेध हो जाए रावन चाहता था कि मानव रक्त का रंग लाल से सफेध हो जाए जब रावन विश्वद जी यात्रा पर निकला था तो उसने सेक्डों युद्ध किये करोडों लोगों का खून बहाया सारी नदिया और सरोवर खून से लाल हो गए थे प्रक्रती का संतुलन बेगडने लगा था और सारे देवता इसके लिए रावन को दोशी मानते थे तो उसने विचार किया कि रक्त का रंग लाल से सफेध हो जाए तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि उसने कितना रक्त बहाया है वो पानी में मिलकर पानी जैसा हो जाएगा सत देश समुद्र के पानी को मीठा बनाना रावन सातों समुद्रों के पानी को मीठा बनाना चाहता था